सबों को जोहार, SANTALI ARANG YouTube channel में आप सबों का स्वागत है। तो इससे पहले जो वीडियो बनाया था उसमें थंबनेल में मैंने हिंदी से लिखा था कि 1932 का खतियान यदि पारित होता है तो उससे आदिवासियों को कोई फ़ायदा नहीं है। तो शायद बहुत सारे लोग उस वीडियो को देखे होंगे, दौड़ा दौड़ा करके देखे होंगे, या तो उसको ऊपर से खाली थंबनेल देख करके छोड़ दिए होंगे और उन लोगों को बुरा लग रहा होगा कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। तो दोस्तों, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, निवेदन करूँगा कि उस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक आप लोग अच्छी तरह से देखिए और बिना दौड़ा करके देखिए, तब आप लोगों को समझ में आएगा कि मैं उसमें क्या कहना चाहता था। तो, तो उस वीडियो को संताली में मैंने बनाया था और यह वीडियो मैं हिंदी में वीडियो बना रहा हूँ, इसीलिए मैं सभी संताली व्यूवर्स से, संताली देखने वालों से मैं क्षमा चाहता हूँ। आ, तो आज का इस वीडियो को चलिए आगे बढ़ाते हैं। तो बात यह है कि मैं उस वीडियो में ये कहा था कि 1932 का खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू होने से आदिवासियों को कोई फ़ायदा नहीं है। तो सच में फ़ायदा नहीं है यदि कहा जाए तो, क्योंकि इसलिए फ़ायदा नहीं है क्योंकि आदिवासी में अभी पढ़े लिखे लोग बहुत कम हैं और अभी ऐसे ऐसे है कि हमारे समय के बच्चे जो है और उसके पहले हमारे भैया लोग थे, उस समय पढ़ाई में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता था और हमारे माँ बाप भी ये कहते थे कि जाओ बे, बेटा पढ़ने जाओ। लेकिन अभी ऐसा माहौल हो गया है हमारे खास करके संताल समाज में कि आ, कोई भी मतलब गार्जियन, अभिभावक अपने बच्चों को पढ़ाना नहीं चाहते, बहुत ही कम पढ़ा रहे हैं। मतलब आप यूँ कहें कि एक परसेंट बच्चे अभी पढ़ रहे हैं। तो इस तरह से अगर बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो अगर 1932 का खतियान आधारित अगर स्थानीय नीति बन गया तो जो फॉर्म निकाला जाएगा उसमें मैट्रिक पास रहेगा, इंटर पास रहेगा और बीए पास रहेगा, एमए पास रहेगा, या तो आईटीआई पास, या तो पॉलिटेक्निक पास, या तो बीटेक पास, इस तरह से रहेगा। और यदि हमारे आदिवासी बच्चे पढ़े लिखे नहीं रहेंगे तो वे फॉर्म भर नहीं पाएंगे, और अगर फॉर्म भर नहीं पाएंगे तो फिर क्या नौकरी ले, कहाँ से नौकरी लेंगे, किस तरह से नौकरी लेंगे। तो इस तरह से ये बात मैं कहना चाह रहा था। तो इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं अभी चूँकि वे पढ़ाई के महत्व को नहीं समझ रहे हैं। बहुत सारे गार्जियन देख कह देते हैं कि हम पैसा नहीं मतलब दे पा रहे हैं इसलिए नहीं पढ़ा रहे हैं। तो मैं कहना चाहता हूं कि अगर आप पढ़ा पैसा नहीं दे पा रहे हैं तो कम से कम सरकारी स्कूल ही भेजिए। लेकिन सरकारी स्कूल भी बहुत ही कम गार्जियन भेजते हैं, बहुत ही कम अभिभावक भेजते हैं, ये कह के कि हमारे घर में बहुत सारे काम हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप कुछ कष्ट कीजिए और अपना घर का काम को खुद समेटिए और अपने बच्चों को स्कूल भेजिए। अगर आप स्कूल नहीं भेजेंगे तो वे और भी अशिक्षित हो जाएंगे और जो हम हक अधिकार की बातें कर रहे हैं वो उसके लिए लड़ नहीं पाएगा। हम लोग जो लड़ रहे हैं अभी, उसके बाद मिट जाएगा लड़ाई, और लड़ाई अगर मिट जाएगा तो खुद हम भी मिट जाएंगे। तो इसीलिए पढ़ाई ज़रूरी है और पढ़ाई करेंगे तभी 1932 का खतियान आधारित स्थानीय नीति पारित होगा और उसके आधार पर जो वैकेंसी निकलेगी, जो रिक्तियाँ भरा जाएगा, तो उसमें हम लोग फॉर्म भर सकते हैं और नौकरी ले सकते हैं। अगर पढ़ेंगे नहीं तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं। और दूसरी बात है कि हमारे बच्चे इसलिए भी नहीं पढ़ते हैं क्योंकि वे गार्जियन का, अभिभावक का दबाव तो वे पाते नहीं हैं। और अभी क्या होता है हमारे समाज में, खासकर हमारे संताल समाज में, जब धान रोपनी ख़त्म होती है, ख़त्म होने के बाद लगभग मतलब आप अक्टूबर से समझ लीजिए या सितंबर से समझ लीजिए फरवरी तक फुटबॉल टूर्नामेंट आयोजित किए जाते हैं। और फुटबॉल टूर्नामेंट आयोजित करके वहाँ पर अगल बगल से लोग हड़िया दारू बेचने के लिए आते हैं। तो ये जो बच्चे खेल खेलने जाते हैं, जो युवा खेलने के लिए जाते हैं, वे अगर अपना टीम के साथ मतलब खेलते हुए अगर हार भी जाते हैं तो पूरे टीम के सदस्य वहाँ पर दारू पीते हैं, हड़िया दारू पीते हैं। और इस तरह से प्रत्येक बार जहाँ भी जाते हैं तो मतलब लगभग रोज़ ही जाते हैं, यहाँ रखा जाता है, वहाँ रखा जाता है, सब जगह रखा जाता है फुटबॉल टूर्नामेंट। तो वहाँ पर खेलने के लिए जाते हैं, फिर हारते हैं तो भी पीते हैं, जीतते हैं तो भी पीते हैं। इस तरह से पीते पीते वे अपने शरीर की ऊर्जा को ख़त्म करते हैं, एनर्जी को लॉस करते हैं और फिर जो वे खेल पाते हैं उतना भी नहीं खेल पाते हैं। और इस तरह से जो उसका शायद खूब छोटा में उसका सपना रहता है कि हम बड़ा फुटबॉल प्लेयर बनेंगे, तो वो भी उसका पूरा नहीं होता है। और इधर अपना पढ़ाई भी छोड़ करके इधर उधर घूमते रहते हैं, तो फिर पढ़ाई भी नहीं कर पाते हैं। तो इस तरह से दो गोल दोनों लॉस हो जाता है। उसके बाद ही जब फरवरी शुरू होता है, फरवरी से लेकर के लगभग आपका आप समझ लीजिए कि जून जुलाई तक वहाँ पर शादी का मौसम रहता है। शादी का मौसम में जगह जगह टोला टोला में या दूसरे गांव में शादी होता है। शादी समारोह में देखने के लिए जाते हैं। अगर निमंत्रण रहता है तो भी जाते हैं, अगर निमंत्रण नहीं रहता है तो भी जाते हैं। और वहाँ पर जो डीजे में गाना गाने बज रहे होते हैं वहाँ पर खूब नाचते हैं। और वो भी ज़्यादातर तो भोजपुरी गानों में और दूसरे दूसरे गानों में नाचते हैं। और जो अपना आदिवासी नृत्य है उसको नहीं करते हैं। और जो मादर और जो ढोल के साथ जो तुमदा टमाक के साथ जो नाच होता है उसमें तो नाचते ही नहीं है। तो इस तरह से अपना आदिवासी का जो कल्चर है उसको भी नष्ट कर रहे हैं, साथ ही अपना लाइफ भी बर्बाद कर रहे हैं। पूरा फरवरी से लेकर जून जुलाई तक इधर से उधर घूमते रहते हैं, पढ़ाई में ध्यान नहीं देते हैं। और हाँ, ऐसे भी है कि बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे युवा कॉलेज में एडमिशन किए रहते हैं या तो आईटीआई में एडमिशन किए रहते हैं, पॉलिटेक्निक में एडमिशन किए रहते हैं, लेकिन जाते नहीं हैं, पढ़ते नहीं हैं। तो उस तरह से उस समय तो किसी तरह से टान टून करके पास कर लेते हैं, लेकिन फिर कंपटीशन में वे फेल हो जाते हैं और कंपटीशन के लिए तैयारी भी नहीं करते हैं। शायद हमको लग रहा है कि 0.30% बच्चे ही तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन के लिए। तो फिर इस तरह से हम नौकरी कैसे ले सकते हैं? इस तरह से 1932 का खतियान आधारित स्थानीय नीति से आदिवासी को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, अगर इस तरह से ही आदिवासी समाज में चलता रहा। तो इसीलिए अगर 1932 का खतियान आधारित स्थानीय नीति पारित हो जाता है और हो जाता है, यहाँ पर उस आधार पर नियोजन बन जाता है, यहाँ पर नियोजन नीति बन जाता है और नौकरी के लिए यदि रिक्तियों को भरने के लिए यदि फॉर्म निकालती है सरकार, तो आदिवासी के लिए चाहिए कि वे अपने बच्चों को पढ़ाए और वो मतलब आलतू फालतू काम में जो इधर उधर घूमते रहते हैं वैसे कामों में समय न बिताए और अपना बच्चों का भविष्य तैयार करे। तभी 1932 का खतियान आधारित स्थानीय नीति बनाने से और उसके बाद उसका फ़ायदा उठा सकते हैं आदिवासी। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो सबों को जोहार।